नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रकाश प्रजापति। आज हम आपको लेकर चलते हैं हरियाणा की ओर। हरियाणा के रोहतक जिले में 102 साल के बुजुर्ग शख्स ने खुद को जिंदा साबित करने के लिए अनोखा तरीका अपनाया। शख्स ने बाकायदा अपनी बारात निकाली और रथ में सवार होकर बैंड बाजे के साथ अधिकारियों के समक्ष पहुंचे। इस बुजुर्ग का नाम दुलीचंद है, जिन्होंने प्रदेश सरकार की ओर से मृत घोषित किए जाने के बाद ये कदम उठाया। हरियाणा के गांधरा गांव निवासी दुलीचंद को मृत घोषित कर उनकी पेंशन बंद कर दी गई। परेशान 102 वर्षीय बुजुर्ग पिछले कई महीनों से विवाह के चक्कर काटते रहे, लेकिन किसी ने उनकी नहीं सुनी, जिसके बाद उन्होंने विभाग के सामने अपनी सच्चाई सामने लाने का एक अनोखा तरीका निकाला, जो देखते ही देखते सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। दुलीचंद ने एक दूल्हे की तरह नोटों की माला पहनी और रोहतक शहर में मानसरोवर पार्क से नहर विश्राम गृह तक अपनी बारात निकाली। इस दौरान उनके हाथ में एक बड़ा सा बोर्ड भी था, जिस पर लिखा था, थारा फूफा अभी जिंदा है। दुलीचंद की इस बारात का वीडियो और तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर शेयर की जा रही हैं। दुलीचंद ने राज्य सरकार से उनकी पेंशन फिर से शुरू किए जाने की मांग की है। मामले की जानकारी देते हुए दुलीचंद ने बताया, मेरी आखिरी पेंशन 2 मार्च 2022 को आई थी। इसके बाद समाज कल्याण विभाग ने मुझे मृत बनाकर मेरी सामाजिक सुरक्षा पेंशन बंद कर दी। मैंने पेंशन दोबारा से चालू कराने के लिए कई दिनों तक कार्यालय के चक्कर लगाए, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। दफ्तर के लोग बस इधर से उधर भेजे जा रहे हैं। वे कहते हैं कि पहले अपने जिंदा होने का सबूत लेकर आओ, तभी पेंशन दोबारा चालू होगी। अब मैं कहता हूं, लो आ गया तुम्हारा ताऊ, अब बोलो मैं जिंदा हूं या नहीं। तो दोस्तों, ये अनोखा तरीका दुलीचंद ने अपनाया ये साबित करने के लिए कि मैं अभी जिंदा हूं, मैं मृत नहीं हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप भी अपने अनोखे तरीके से कमेंट्स करिए और हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार है। तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।